ग्रन्थों में लिखा गया है कि यदि मनुष्य मौन रहना सीख ले तो उसकी अधिकान समस्याए स्वय में समाप्थ हो जाती है और सत्ति में मौन में बड़ी शक्ति होती है बड़ा बल होता है किन्तु वो बल किस काम का जो समय आने पर आपके काम ही ना आए क्या सदा मौन रहना उचित है नहीं इतिहास साक्षी है संसार में अधिक विपदाई इसलिए आई क्योंकि समय पढ़ने पर मनुष्य उसका विरोध नहीं कर पाया मौन रहा यदि मौन रहना शस्त्र है तो उसका सही समय पर उप्योग करना भी आवश्यक है यदि अकारण मौन रहोगे तो बुरे तत्व उसे सहमती समझ लेते हैं फिर धीरे धीरे वो आपका सोभाव बन जाता है आपका अभ्यास हो जाता है और फिर आपका व्यक्तित्व एक साधारण से पाशार की भाती बन जाता है अपनी वानी का अवश्यक्ता पढ़ने पर सदुपियोग कीजिए वानी को कब वश में रखना है और कब मौन नहीं रहना है इससे भी अधिक महत्पूर है ये समझना कि उसे कब तोड़ना है अगर ये समझ गए तो संसार की सारी समझ से आए अपने आप ही खतम हो जाएंगी और आईए मेरे साथ प्रेम से बोलिए राधे राधे झाल